हम लोग प्रस्णावी 7F हैं और यहां कहा रहा है निम्रिखित का माहान गयाती है चली कुस्सान नमबर 8 से देखते हैं हमें इंट्रिगेशन निकालना है देखिए क्या दियागा उपरा जागा e to the power minus x और नीचे 1 हो जागा यह कटके और फिर plus e to the power minus x dx अब हम लोग इसमें put कर देते हैं 1 plus e to the power minus x को t अगर आप इसे differentiate करोगे with respect to x तो यहां इसका 0 हो जागा यहां जागा minus e to the power minus x equal to dt by dx तो हम लोग इसे लिख सकते हैं e to the power minus x dx equal to minus dt ठीक है तो यहां पर देखिए क्या हो जागा minus dt और by में यहां t तो इसका जागा minus का log t और plus में c तो हम लोग यहां t के value रख देते हैं तो क्या हो जागा minus log 1 plus e to the power minus का x plus c यहां इसका आपका एंसर है 1 plus sin x को t अब इसे differentiate कर देंगे with respect to x तो sin का हो जागा differentiation cos और इधर जागा dt by में dx यहां अब इसे लिख सकते हैं cos x dx सकते हैं कि नीचे रूट में function यह दिया इसका derivative ऊपर है तो इसका टू रूट 1 plus cos x 1 plus sin x नहीं हो जाता इसे आप ऐसे भी लिख सकते ऊपर dt हो जाएगा और नीचे रूट टी यहां पर रख देंगे टू रूट एंडर 1 plus sin x प्लस हम लोग इसका डिरेक्ट इंट्रिकेशन कर सकते थे चलिए question number 10 देखते हैं हमें इंट्रिकेशन निकालने के लिए दिया हुआ है तैन x इंटू में आपका सेक स्क्वाइर एक्स एफिर इंटू रूट अंडर 1 minus का 10 square x with respect to x इसका इंट्रिकेशन निकालना है अब इसमें पूट कर देते हैं 1 minus सेक स्क्वाइर एक्स इक्वाइर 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 एक्स जाएगा इसका T तो माइनस वन बाई टू यहां रूट नर्वन मैंनस टैम स्कॉर्ड एक से तो इसका T रख दिया 1-1 वाइड टू इंट्रिकेशन आफ टी का पार 1 बाई 2 डी यह नहो जाएगा अब इसका इंट्रिकेशन का रूल जानते हैं पावर को नीचे नोट कर देंगे पावर को नीचे नोट कर देंगे पावर में एक को एड करके एक को एड करके तो 3 बाई 2 डाएक लिख देते हैं पावर में हो जाएगा 3 बाई 2 और नीचे आजाएगा 3 बाई 2 प्लस नसी यह दखिए यह आपका 2 से 2 कर जाएगा minus 1 by 3 t का power 3 by 2 plus mc यहाँ जागा minus 1 by 3 1 minus का 10 square x का power 3 by 2 plus mc यहाँ आपका answer हो जागा next question देखते हैं 11 number 11 number में हमें integration निकालना है 1 by नीचे देखे लिए cos x minus a into में cos x minus b with respect to x चलिए हम लोग integration करते हैं यहाँ 1 के place पर देखिए हम लोग यहाँ पर एक काम करते हैं यहाँ ऊपर यहाँ पर दिखते हैं sin a minus b इसको balance करने के लिए यहाँ बाहर constant के रूप में यहाँ देते हैं sin a minus b ठीक है इससे divide हुआ और यहाँ पर multiply हुआ हम लोग formula पर set करने के लिए ऐसा कर रहा है ठीक है यहाँ कि sin a minus b से multiply और divide हमने किया है अब देखिए 1 by sin a minus b और देखिए integration उपर हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं sin यहाँ लिख देते हैं x minus b plus में sorry plus में sorry minus में minus में x minus का a plus में देते तो गडबर हो जाता अब देखिए minus में दे एक से x कर जाएगा और यहाँ plus का यह हो जाएगा minus का भी यही वापस आ जाएगा इसलिए ऐसा किये हैं और नीचे आपका है cos x minus a cos into x minus b cos x minus b अब देखिए इसके बाद उपर हम लोग फर्म लगाते हैं sin a minus b यहाँ देखिए यह आपका ऐसे रहेगा 1 by sin a minus b और integration उपर आजागा sin x minus b cos x minus a minus cos x minus b sin x minus a और by में जो है यह आपका रख देंगे cos x minus a cos x minus b ठीक है और यहाँ dx अलग-अलग भाब कर देखिए अपका देखिए अपका हो जाएगा 1 by sin x a minus b integration of यहाँ देखिए अलग-अलग भाब करेंगा sin x minus a cos x minus a sin x minus b cos x minus a और नीचे है आपका cos x minus a cos x minus b ठीक है? कोई दिक्कत नहीं है? अच्छा और फिर यहाँ देखिए minus cos x minus b sin x minus a और नीचे भाब में है यहाँ पर cos x minus a cos x minus b और यहाँ पर आपका d x यह इससे यहाँ पर कट जाएगा क्या? और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी हम दो cos x minus b है और यहाँ cos x minus b है 1 by sin a minus b integration of अंदर देखिए क्या हो जाएगा? sin बटा कॉस 10 लिख सकते है 10 x minus b minus sin बटा कॉस 10 लिख सकते है 10 x minus a dx समझ रहे है ना चलिए 10 के लिए हम लोग integration पर चुके है अब यहाँ लिख सकते है 1 by sin a minus b और यहाँ देखिए क्या हो जाएगा? इसका integration log sik x minus b और इसका log sik x minus a लग में है और बीच में minus है ठीक है? तो यह divide में चला जाएगा 1 by sin a minus b into log sik x minus b by में sik x minus a plus c यही आपका integration हो जाएगा समझ गए? तो फिलाल इस वीडियो में ही तक रहने देते हैं नेक्स वीडियो मार्ट को उसन देखिए कि आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करनों को पहला है pathfinder classes छपरा pathfinder classes छपरा दूसरा है आपके पास भारती भवन रवी कांत सर और तीसरा चैनल है रवी कांत सर के नाम से तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे लेटर वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्सन में जाएंगे इससे लेटर नोट्स के लिए गूगल पर जाकर सस्क्रिएंगे www.ravikant.sar.in और यहां जाकर आप सभी classes के notes और पीडियेफ को डाउनोड कर सकते हैं पढ़ सकते हैं इंसेग्राम और फेस्बुक पर जाके pathfinder classes छपरा को like and follow करना नहीं बूलेंगे थैंक्स पर वाचिं दे वीडियो